नवशकार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है इस्तन महिलाओं के शरीर का सबसे महतोपोनंग है याना केवल उनकी खुपसूर्ती बढ़ाता है बलकि मा बनने के बाद शिशु को कुछ महीनों तक पोशन भी देता है अगर आप भी उन महिलाओं में से हैं जिने इस्तनों के आसपास खुजली के शिकायत रहती है तो इसे अंदेखान नहीं करना चाहिए बलकि आपको इस पर तुरंद ध्यान देने की जरूरत है आपके इस्तनों में खुजली और लालपन होने के कई कारण हो सकते हैं हलाकि राहत की बात यह है कि इस्तनों में खुजली होना कोई गंभीर समस्या नहीं है लेकिन पब्लिक प्लेस पर इस्तनों को खुजलाना थोड़ा एंबेरिसिंग जरूर हो सकता है ऐसे में बहुत जरूरी है कि आप पता लगाएं कि आखिर इस्तनों में खुजली का कारण क्या है सही फैब्रिक की ब्रा न चुरना कई हद तक ब्रा का फैब्रिक भी इस्तन में खुजली के लिए जिम्मेदार है ब्राहर तरे के फैब्रिक से बनी होती है जैसे कॉटन, पॉलिस्टर, होजरी, स्पेंडेक्स, सिल्क इन में से कुछ फैब्रिक ऐसे होते हैं जो इसकिन को सूट नहीं करते और पहनने के बार आप खुजली का नुभाव कर सकते हैं सन बर्न से हो सकते हैं रेशित, कई महिलाओं के इस तन सूरज की रोशनी के प्रती ज्यादा समवेधन शील होते हैं इसलिए जो महिलाएं या लड़कियां टॉपलेस होकर बाहर जाती हैं उनकी तोचा में जलन हो सकती है गलत साबुन और डिटरजेंट का इस्तमार नहाने के लिए हार्ट साबुन और कपड़े धूने के लिए डिटरजेंट का उप्योग करने से भी तोचा में जलन हो सकती है इसलिए अपनी स्किन के प्रकार के हिसाब से सही साबुन का चुनाओ करें डॉक्टर्स के अनसार अपनी ब्राकोद होने के बाद धूप में ही सुखाएं भले ही वो वाशिंग मशीन में पूरी तरह से ड्राय हो गई हो